हाँ तो भाई अभी है हम लोग वसीम भाई के कैटल फार्म में जो की है मटिया प्रूज में अगर आप लोग यहां आना चाहते हैं तो आप लोग जो है एक 500 के स्पेशल वीडियो आप लोग कह सकते हैं इसे और सपोर्ट दिखाएगा और मटिया प्रूज से बहुती रेली हम कोई वीडियो दिखाते हैं तो 24 कलेक्शन का पहला जानवा निकाल करके दिखाते हैं जो कि है वसीम कैटल फार्म से मटिया प्रूज 24 कलेक्शन का आई आई ये सिंगल जानवा निकाल करके दिखाते हैं और वीडियो के थ्रूज आप लोगों को पेश करते हैं और मटिया प्रूज में अगर यहां आना चाहते हैं तो बरतल्ला सिग्नल में पहुच करके आप भाई को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं वसीम भाई को वह आपको तो भाई वसीम भाई का जो फार्म है जो यहां पर हम लोग अभी मटिया पूरूज में आए हैं उसका सबसे पहला जो 24 का कलेक्शन का जो जानवर है जो आप लोग को एक 500 के स्पेशल में देखने को हम बोले थे कि दिखाएंगे वह आ चुका है और उस जबरदस्त है ठीक देखो कहां चली है यह देखो मतलब भाई इसका जूठी है ओवराल सिमेट्री जो है बोडी का वह बहुत ही ज्यादा यूनिक है ठीक है माशा अल्ला क्वालिटी देखो फ्रेंड्स आप लोग हाँ फोर के माप लोगो देखने को मिल ला यह वीडियो ट्वेंटी फॉर कलेक्शन मढिया पुरूस का जो की बहुत ही ज्यादा प्रीमियम है गवालवारी का तो सभी लोग देखा रहे लेकिन मढिया पुरूस का ट्वेंटी फ माशालला क्वालिटी देख एक बार यह होता एक टॉप हरियाना क्वालिटी यह होता है फ्रेंड्स एक टॉप हरियाना क्वालिटी जिसमें सिमेट्री हो च्छाइपन हो सामने और पीछे और जूठी बहुत ही ज्यादा टॉप लेवेल हो ठीक है माशालला जबरदस्त यह देखो इस पेशली इसका यूनिक चीज यह इसका जूठी ठीक है मतलब इसका अलगी एक जो है बना वटाया देखो तो यह फ्रेंट्स वसीम भाइगा जो कि हम लोग एक साल पहले कवर किये थे और वापस से हम लोगों को एक बर जो है वो विजीट हुआ है माशाओला बहुत ही खुबसूरा थे फ्रेंट्स देखिया आप लोग चाल देखिएगा फ्रेंट्स अजब चले गई है तो फ्रेंट्स जैसे कि हम आपको बोले थे कि मटिया पुरूज में आज हम लोग आए हैं और बहुत ही ज़्यादा ऐसा वक्त हो गया था कि हम लोग फ तो जिसका जो है यह फर्स नंबर जो है वो जानवर निकला है और इसका आप लोग को ब्यूटी दिखा रहे ठीक है अच्छे सा आप लोग देखिए 4K में ताकि आप लोग को और ब्यूटी समझ में आगा यह है फ्रेंट्स माशालला हम लोग का फर्स जानवर हर्याना का बहुत ही जादा टॉप कॉलिटी और एक चीज़ देखने को मिल रहा है फ्रेंट्स हम लोगों को कि इसका जो यह वाला पॉर्शन ना सिमेट्री वह बहुत ही जादा अच्छा है और आने वाले वक्त में इसमें जब मास चड़ेगा रेडी होगा यह परफेक्ट्ली 24 के ल है ना वह फिटनेस में काफी ज़्यादा अच्छा है ठीक है और खुबसूरत भी लग रहा है और अभी जैसे यह निकला ना मतलब पूरा यहां से भाग करके अंदर अपनी जगी पर जाने माग रहा था आई थिंक आप लोग यह देख करके अंदाजा लगा पाए होंगे क यह हरियाना कितना खुबसूरत है ठीक है और वसीम भाई का जो फार्म है वह 24 कलेक्शन के लिए अभी फिलाल आट से साथ से आट जाना रखे हैं और आस्ते अस्ते बढ़े का आने वाले वक्त में ठीक है अभी यह आया है छोटा सा माशालला बहुत ही खुबसूरत बॉनी बहुत ही शौट हाइट है यह वाला ओके वाइटनेस बहुत अच्छा इसके अंदर माशालला खुबसूरत है और यह घुमते रहता है फ्रेंट शीक है वह यह होता है फ्रेंट से खाड़ा हर्याना मतलब बहुत ही जबरदस्त कॉलिटी है देखो हर्याना में ना फ्रेंड ज़ालर बहुत ही कम निकलता है और मतलब पूट बहुत अच्छा बनता है इसमें यह दोनों चीज है माशालला और जो चीज आप लोग देख रहना भी यह सिफ और सिफ हंड़ट परसेंट में से 50 अभी और 50 परसेंट इसमें आना बाकी है और जब यह 100 परसेंट बनेगा ठीक है अभी एक बार इसे घुमाते हैं कि गेट अभी बन कर दी है और थोड़ा से इसका चाल देखाते हैं आप लोग जब यह चलेगा ओके ऐसे तो बंधहवा में आप लोग फुरा देखी चुके हैं खुपसूरत जानवार है माशालला अभी इसको थोड़ा सा आप ले जाएंगे वीडियो ज्यादा लंबा नहीं करेंगे सिंगल सिंगल जानवार आप लोग को वीडियो के थूरू पेश करना इसे लिए आप लोग जहां स्टे ट्यूंड बने रही है ठीक है माशालला क्वालिटी देखो अब अल्टी मेटे फ्रेंड्स माशालला तो पूट का जो होता है ना बहुत ही बड़ा पूट वह एक दम पूरा 100 परसेंट लुग दे रहा है तो इसका हर्याना का पूट के इतना फुफसूरत बना है और अभी इसमें और बहुत अच्छा मासाना बाकी है और 5-6 महिने में आप लोग को बहुत ही अलग एक लुक सब्सक्राइब भी है मतलब यह कह सकते हैं हर चीजेस में आप लोग फुल इसका जो है सिमिट्री देखिए एक बार अच्छे से फोर के में जबर दस तो यह आप लोग देख लीजिए अच्छे से फर्ष्ट नंबर वसीम भाई का या पाम से यह निकला है बहुत ही यूनि है जो हम लोग धूनते हैं जानवार में ठीक है और स्कीन क्वालिटी वेट की बनावाट और डेवलप होगा आने वाले चार से पांच महीने में ठीक है तो यह आप लोग अच्छे से देख लीजिए क्योंकि अब यह जब चले जाएगा तो फिर आप लोग नहीं देख पा तो एक लास्ट राउंड घुमाएंगे और फिर इस जानवर को हम लोग ले जाएंगे तो आप लोग एक बार अच्छे से इसको देखिए जब फिर यह जब चले जाएगा तो आप लोग अच्छे से देखनी पाएंगे से तो क्वालिटी माशालला बहुत ही यूनिक है इस कोई तकलीफ नेगी यह हंडेट परसेंट है अब यह जा रहा है देख रहे हैं अलग एक फ्रेंट्स इसमें जो है ना शाइनी है मतलब जो हम लोग को धूनते हैं हर्याना जानवर में बहुत ही अच्छा है चीज़ए यह तो फ्रेंट्स यह था हम लोग का पहला नंबर ज ऐसे ही सिंगल जानवर नेक्स्ट पार्ट में भी आगा तो उसके लिए आप लोग बने रही है क्योंकि सिकेंड पार्ट में जो है बहुत ही भारी जानवर निकाल करके दिखाने वाले है यह वाला फर्ष्ट नंबर जानवर हर्याना का बहुत ही टॉप लेवल इसका पार्ट मिस मत कीजेगा बहुत ही अच्छा होने वाला है अलवीदा